हेलो दोस्तों, welcome back to my channel P K category. कैसे हो सभी के सभी दोस्तों? जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, हाँ दोस्तों, जिसे हम भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र के नाम से भी जानते हैं। तो इस विभाग के द्वारा पिछले साल 2022 में एक रिक्वायरमेंट निकाली गई थी। ये जो रिक्वायरमेंट निकाली गई थी एनआरबी मुंबई के द्वारा निकाली गई थी। रिक्वायरमेंट का हमारा जो नाम था ये था ज़ीरो दो स्लैश दो हज़ार बाईस। हाँ दोस्तों, एक जुलाई 2022 को इसका जो नोटिफिकेशन है एनआरबी मुंबई के द्वारा यानी कि बार्क के द्वारा जो है जारी किया गया था। ये आप देख सकते हैं, नाभिकीय पुनश्चक्रण बोर्ड नापू बोर्ड, जिसकी लास्ट डेट इकतीस जुलाई 2022 थी। तो दोस्तों इसमें तरह तरह की आपकी पोस्ट थी, तीन तरह की इसमें आपकी पोस्ट थी दोस्तों। पहली जो पोस्ट थी आपकी मैं आपको दिखाना चाहूँगा। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं, एडवर्टाइजमेंट नंबर हमारा जो था इस भर्ती का ज़ीरो टू स्लैश दो हज़ार बाईस एन आर बी। तो इस बोर्ड के द्वारा वैकेंसी को जो है जारी किया गया था। पहली हमारी जो पोस्ट थी वो थी STENOGRAPHER ग्रेड थी। अभी आप ध्यान से देख लीजिए, STENOGRAPHER ग्रेड थ्री। दूसरी हमारी पोस्ट थी ड्राइवरी driver ordinary grade group C के लिए वैकेंसी आई थी। हमारी अगली जो पोस्ट थी वो थी group assistant group C non gazetted. तो दोस्तों यदि आपने इन तीन पोस्ट में तीन पोस्ट में किसी भी एक पोस्ट पर अप्लाई किया था, चाहे आपने WORK ASSISTANT पर किया हो, चाहे आपने ड्राइवर पर किया हो, चाहे आप आपने STENOGRAPHER ग्रेड थ्री पर किया हो, तो दोस्तों आपके इन तीनों भर्ती से रिलेटेड, तीनों पोस्ट से रिलेटेड जो एक बिग अपडेट है एग्ज़ाम से रिलेटेड दोस्तों वो आ चुकी है। हाँ दोस्तों, बहुत से कैंडिडेटों को इंतज़ार था कि इसका एग्ज़ाम है वो आने वाले टाइम में कब होगा, कब हमारा, कब हमें इसमें एग्ज़ाम देने का मौका मिलेगा, कब हमारा इसमें सिलेक्शन होगा। दोस्तों एक बहुत बड़ी बिग अपडेट आपके लिए आ चुकी है। और हाँ, बहुत से कैंडिडेटों को ये भी पता नहीं है, उन्होंने फॉर्म तो अप्लाई कर दिया था लेकिन उन्हें ये पता नहीं है कि इसमें syllabus क्या रखा जाएगा, क्या इसका syllabus है। तो वो भी दोस्तों मैं आपका डाउट जो है अभी दूर कर देता हूँ। तो आइए जानते हैं सबसे पहले इसके syllabus के बारे में, फिर मैं बताऊंगा कि इसका एग्ज़ाम जो है वो कब होगा, किस दिन होगा, क्योंकि एग्ज़ाम से जुड़ा जो आपका इंतज़ार है वो ख़त्म होने वाला है। तो आइए दोस्तों सबसे पहले जानते हैं हम syllabus को, क्योंकि syllabus हमारा यदि कंप्लीट होगा तभी हमारा एग्ज़ाम जो है वो क्रैक होगा। तो दोस्तों आइए जानते हैं syllabus को। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं mode of selection stenographer grade three की मैं बात कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं mode of selection level one, objective test of या वन ओवर ड्यूरेशन। तो दोस्तों जो आपका एग्ज़ाम होना है लेवल वन का, यानी पहला जो टायर वन आपका होना है, एक घंटे का आपको टाइम दिया जाएगा, वन आवर आपको टाइम दिया जाएगा, जिसमें आपसे English, general English, general knowledge, general intelligence and reasoning and quantity aptitude, arithmetic यानी कि मैथ। तो दोस्तों इससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन जो है पुट किए जाएंगे। नेगेटिव मार्किंग की यदि मैं बात करूं नेगेटिव मार्किंग की यदि मैं बात करूँ तो दोस्तों वन, ये आप देख सकते हैं, three mark will be awarded for each correct answer and one mark will be deducted for each incorrect answer. दोस्तों यदि आप गलत करते हैं क्वेश्चन को तो वन मार्क आपका काट लिया जाएगा और यदि आप क्वेश्चन को ठीक करते हैं तो दोस्तों थ्री मार्क्स आपको वन क्वेश्चन का दिया जाएगा। तो ये आपकी नेगेटिव मार्किंग जो आपके एग्जाम में रहने वाली है। लेवल टू की यदि मैं बात करूं तो स्टेनोग्राफी स्किल टेस्ट आपका लिया जाएगा, जिसमें मिनिमम मिनिमम क्वालिफाई के लिए लेवल वन टेस्ट टेस्ट की भी यदि मैं बात करूं, टायर वन की बात करूं तो 50 परसेंट आपको यदि आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग रखते हो तो आपको नंबर लेने ज़रूरी होंगे और 40 percent O B C, S C, S T other category के लिए ज़रूरी है। तो दोस्तों नेक्स्ट अब हम बात करते हैं ड्राइवरी ड्राइवर ऑर्डिनरी ग्रेड के बारे में। यदि आपने ड्राइवर के लिए अप्लाई किया हुआ है तो ये आप देख सकते हैं वन आवर टाइम आपको दिया जाएगा। General English, general knowledge, arithmetic, motor vehicle से रिलेटेड जुड़े क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। मार्किंग स्कीम यही स्कीम आपके एग्जाम में भी सेम की सेम रहेगी। लेवल टू में आपका ड्राइविंग टेस्ट होगा, जिसमें और आपको मैं एक बात फिर कहना चाहता हूँ, लेवल वन का जो एग्ज़ाम है इसमें भी आपको आपको भी जिसने ड्राइवर के लिए अप्लाई किया है तो 50 परसेंट जनरल कैटेगरी के लिए ज़रूरी है और O B C, S C, S T के लिए 40 परसेंट मार्क्स ज़रूरी है। तो ये था ड्राइवर का क्राइटेरिया मोड सिलेक्शन का। WARC ASSISTANT की यदि मैं बात करूं तो WARC ASSISTANT में ये आप देख सकते हैं, WARC ASSISTANT के लिए ज़्यादातर कैंडिडेटों ने अप्लाई किया है। जो आपका टायर वन यानी प्रिलिमिनरी प्रिलिमिनरी टेस्ट जो होगा दोस्तों, इसमें 50 क्वेश्चन आपसे पुट किए जाएंगे, वन आवर आपको टाइम दिया जाएगा। 20 क्वेश्चन आपके मैथ्स से जुड़े आएंगे और साइंस से 20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे एंड जनरल नॉलेज से 10 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। नेगेटिव मार्किंग आपकी ये रहेगी। और दोस्तों यदि मैं बात करूं इस भर्ती के बारे में तो फिर आपका लेवल टू जो होगा यानी टायर टू जो होगा, लेवल वन में 40 परसेंट जनरल कैटेगरी के लिए ज़रूरी ज़रूरी है रहेगा और अदर कैटेगरी के लिए 30 परसेंट। और फिर आपका टायर टू यानी लेवल टू होगा, जिसमें आपसे ये आप देख सकते हैं 50 क्वेश्चन फिर आपसे पुट किए जाने हैं, दो घंटे का टाइम मिलेगा। मैथ से 15 क्वेश्चन, साइंस से 15 क्वेश्चन, जनरल नॉलेज से 10 क्वेश्चन एंड इंग्लिश से 10 क्वेश्चन। तो दोस्तों इसमें नेगेटिव मार्किंग आपकी इस तरह से रखी जाएगी, फिर आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी। तो दोस्तों अब बात करते हैं आपकी एग्ज़ाम डेट के बारे में कि कब आपका एग्ज़ाम जो है वो होगा, जिसका इंतज़ार आप बहुत ही लंबे समय से पलकें बिछा कर कर रहे हो कि कब हमारा एग्ज़ाम होगा। तो दोस्तों आज वो इंतज़ार आपका ख़त्म होता है, क्योंकि दोस्तों जो न्यूज़ निकल के आई है BARC की तरफ से वो एक बहुत ही बड़ी बिग न्यूज़ है एग्ज़ाम जुड़ी एग्ज़ाम डेट से रिलेटेड। हाँ दोस्तों, कल एक स्टूडेंट जो है रिक्वायरमेंट सेल में गया था BARC की, तो पता ये चला है दोस्तों कि जो आपका जो एग्ज़ाम है उन्होंने एग्जैक्ट जो एग्ज़ाम डेट है वो उन्होंने नहीं दी है, नहीं बताई है। लेकिन दोस्तों उन्होंने ये ज़रूर बताया है कि जो आपका एग्ज़ाम होगा वो आपका जून के फर्स्ट वीक या सेकंड वीक में होने के 99 परसेंट चांस हैं। और दोस्तों एग्ज़ाम जब आपकी डेट आएगी तो एग्ज़ाम डेट आने से आने के पंद्रह दिन बाद आपकी एक लिस्ट आएगी जिसमें आपको बताया जाएगा कि किस कैंडिडेट का फॉर्म एक्सेप्ट हुआ है तो किस कैंडिडेट का फॉर्म रिजेक्ट हुआ है। तो उस वो लिस्ट आने के बाद दोस्तों फिर एक लिस्ट आएगी, उससे पंद्रह दिन बाद वो जो लिस्ट होगी वो आपकी एडमिट कार्ड की होगी। और दोस्तों ये जो एग्ज़ाम डेट आएगी दोस्तों आपकी एग्ज़ाम होने से डेढ़ यानी फोर्टी फाइव डेज़ पहले या फिर वन मंथ पहले ही आएगी और आपके एग्ज़ाम से फिफ्टीन डेज़ पहले आपका एडमिट कार्ड आएगा, जो कि एक लिस्ट आएगी एडमिट कार्ड की दोस्तों, वही आपका एडमिट कार्ड होगा। तो अभी क्या जो स्टेटस जो चला हुआ है, तो यदि साइट के अकॉर्डिंग हम देखें दोस्तों तो ये आप देख सकते हैं <coughs> तेईस जनवरी 2023 को इससे जुड़ा एक नोटिस इन्होंने दिया हुआ है, जिसमें इन्होंने ये कहा गया है इनके द्वारा कि रिजल्ट को, रिजल्ट ऑफ रिटन एग्जामिनेशन को लेकर फॉर द पोस्ट, तो ये आप देख सकते हैं। ये दोस्तों ये हमने दूसरा, ये आप देख सकते हैं, ये है हमारा नोटिस, ये है, ये है हमारी रिक्वायरमेंट, ये आप देख सकते हैं। ये 23 जनवरी 2023 वो दोस्तों गलत खुल गया था, तो ये हमारा नोटिस है। द एप्लीकेशन रिसीव्ड, इन्होंने इन्होंने ये कहा है इसमें साफ साफ कि जो एप्लीकेशन है कैंडिडेट्स की वो हमने रिसीव कर ली है और जो अभी जो कार्य है, जो जो कुछ भी आपका एग्ज़ाम होना है वो प्रोसेस में है। तो लेकिन दोस्तों अब आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपकी एग्ज़ाम डेट हमने आपको बता दी है। जिस कैंडिडेट की एग्ज़ाम की तैयारी नहीं है तो आपको फुल टाइम एग्ज़ाम के लिए मिल रहा है, आप अपने एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हैं। और दोस्तों जो भी न्यू अपडेट इससे जुड़ी नेक्स्ट टाइम आएगी आपको सबसे पहले अपडेट कर दिया जाएगा। इंतज़ार किस बात का, आप अभी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जिससे एक से बढ़कर एक न्यू अपडेट, बिग अपडेट आप तक समय रहते पहुंच सके और आपसे मिस ना हो। क्योंकि दोस्तों हमारे द्वारा जो जानकारी दी जाती है वो बिल्कुल ही ओरिजिनल, ऑथेंटिक, रियल दी जाती है। हम कभी भी फेक न्यूज़ नहीं देते, क्योंकि हमारा चैनल का जो उद्देश्य है वो हर स्टूडेंट तक करेक्ट जानकारी समय रहते पहुंचाना है। हाँ दोस्तों, यही हमारे चैनल का लक्ष्य है, ताकि हर बच्चे को हर टाइम जो है अच्छे से अच्छे न्यूज़ जो है वो दी जा सके, जिससे उसका जल्दी से जल्दी किसी भी एग्ज़ाम में सिलेक्शन हो सके। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।